Good morning everyone, welcome to my YouTube channel exam hunt. तो गाइस कैसे हैं आप सभी और आप सभी की पढ़ाई कैसी चल रही है, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो गाइस आज की सीरीज़ को हम स्टार्ट करने से पहले कल का प्रश्न देखेंगे और फिर आज की सीरीज़ को हम स्टार्ट करेंगे। अगर आपको वीडियो में कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। तो चलिए गाइस, क्वेश्चन है, किसे रामकृष्ण बजाज पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? Who has been awarded the Ramkrishna Bajaj Award 2021? A option है तरुण बजाज, बी ऑप्शन है अनिल अंबानी, सी ऑप्शन है गौतम अडानी या डी ऑप्शन है नन ऑफ दीज। इनमें से कोई भी नहीं। तो गाइस जिन्होंने इसका राइट और सबसे पहले आंसर किया है वो हैं नत्थूलाल शर्मा जी, दिनेश सोलंकी जी और शिवानी मिश्रा जी, जिन्होंने इसका राइट आंसर किया है। तो जी हाँ गाइस, इसका राइट आंसर है option number C Gautam Adani. तो आइए इनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें जानते हैं। अदाणी समूह के चेयरमैन और प्रसिद्ध उद्योगपति गौतम अडानी का ख्याति प्राप्त कृष्ण बजाज मेमोरियल ग्लोबल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यह पुरस्कार उन्हें भारत के उद्योग जगत में उल्लेखनीय योगदान के चलते एक आत्मनिर्भर भारत बनाने के योगदान के चलते दिया गया। अदा अडानी ग्रुप का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो अडानी ग्रुप का मुख्यालय अहमदाबाद में स्थित है। अडानी ग्रुप की संस्थापक कौन है? तो इसके संस्थापक गौतम अडानी हैं। अडानी ग्रुप की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना वर्ष 1988 में की गई थी। तो गाइस अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो गाइस अब हम अपनी आज की सीरीज़ को स्टार्ट करेंगे। आज का पहला प्रश्न है, किस देश ने तियांगझोउ थ्री कार्गो अंतरिक्ष यान लॉन्च किया? Which country launched Tianzhou three cargo spacecraft? A option है वियतनाम, बी ऑप्शन है चीन, सी ऑप्शन है रूस या डी ऑप्शन है जापान। तो गाइस इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी चीन। तो आइए इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें जानते हैं।
चीन देश में इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को टक्कर देने के लिए तियानझोउ थ्री कार्गो अंतरिक्ष यान को लॉन्च किया गया, जो कि चीन द्वारा स्थापित किए जा रहे सामान की आपूर्ति को पूरा करने के लिए लॉन्च किया गया है। China manned space agency C M S A ने तियानझोउ थ्री को ले जाने वाले लॉन्च मार्च सात वाई फोर रॉकेट को दक्षिणी हैनान प्रांत में वेनचोंग अंतरिक्षयान प्रक्षेपण स्थल से प्रेषित किया है। चीन की राजधानी का क्या नाम है? तो चीन की राजधानी का नाम बीजिंग है। चीन के वर्तमान प्रेसिडेंट कौन है? तो चीन के वर्तमान प्रेसिडेंट शी जिनपिंग हैं। चीन की मुद्रा का क्या नाम है? तो चीन की मुद्रा का नाम रेनमिनबी है। तो गाइस, अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो गाइस, अब हम अपनी सीरीज़ का नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। लॉन्च पुस्तक the three Khans and the image of new India के लेखक कौन हैं? Who is the author of the launch book the three Khans and the emergence of new India? A option है विभूषण रावत, बी ऑप्शन है कावेरी बमजई, सी ऑप्शन है सिनोद सक्सेना या डी ऑप्शन है नन ऑफ these. इनमें से कोई भी नहीं। तो गाइस, आप भी हमें कमेंट करके बताते रहिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जी हाँ गाइस, इसका जो राइट आंसर है वो है option number B Kaveri Bamjai. तो आइए इनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें जानते हैं। लेखिका कावेरी बमजई ने अपनी नई पुस्तक the three Khans and the image of new India launch की। वरिष्ठ पत्रकार कावेरी ने इस पुस्तक में बॉलीवुड की तीनों खान और आमिर खान, शाहरुख खान के सबसे कठिन समय के बारे में विस्तार से बताया है। तो गाइस, अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए गाइस, अब हम अपनी सीरीज़ के नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। स्टील कंपनी ग्लेड ग्रुप ने में किस अभिनेता को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? Which actor was appointed as the brand ambassador of steel company GLAD group? A option है अजय देवगन, बी ऑप्शन है सिकंदर मान, सी ऑप्शन है अक्षय कुमार या डी ऑप्शन है मनोज बाजपेयी। तो गाइस, आप भी हमें कमेंट करके बताते रहिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा।
तो जी हाँ गाइस, इसका जो राइट आंसर है वो है option number A Ajay Devgan ji. तो आइए इनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें जानते हैं। स्टील कंपनी ग्लेड ग्रुप ने भारतीय अभिनेता अजय देवगन को अपना ब्रांड एम्बेसडर नामित किया। वह अगले दो वर्षों के लिए कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर रहेंगे। इस एसोसिएशन से कंपनी संपूर्ण भारत में ग्लेड एवं ग्लेड एडवांस ब्रांड के तहत अपने टीएमटी वॉर्स की मार्केटिंग कर उत्पाद की आशातीत विक्रय का लक्ष्य हासिल करेगी। अब इस्पात संयंत्रों के माध्यम से ग्लेंट ग्रुप उत्तर प्रदेश के गोरखपुर और एवं गुजरात में कच्छ में स्थित उत्पादक इकाइयों की उत्पादन क्षमता प्रतिवर्ष एक मिलियन टन से अधिक का जोरों शोरों से प्रचार करती नजर आएंगी। तो गाइस, अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए गाइस, अब हम अपनी सीरीज़ का नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, National Rifle Association of India के अध्यक्ष कौन बने? Who become the president of National Rifle Association of India? A option है गोकुल देशवाल, बी ऑप्शन है सुजीत शर्मा, सी ऑप्शन है विनेश मान या डी ऑप्शन है रनिंदर सिंह। तो गाइस, आप भी हमें कमेंट करके बताते रहिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जी हाँ गाइस, इसका जो राइट आंसर है वो है option number D Raninder Singh ji. तो आइए इनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें जानते हैं। Raninder Singh National Rifle Association of India के अध्यक्ष बने। वह चौथी बार भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ के अध्यक्ष बने हैं। उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ के अध्यक्ष के चुनाव में बीएसपी के सांसद श्याम सिंह यादव को छप्पन तीन से हराया। यह अध्यक्ष पद जीता है। रनिंदर सिंह अब वर्ष 2021 से 2025 तक अगले चार सालों के लिए भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ के अध्यक्ष रहेंगे। तो गाइस, अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं।
और गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के समुद्र तटों को ब्लू फ्लैग प्रमाणन दिया गया? Which state beaches have been given blue flag certification? A option है तमिलनाडु और पांडुचेरी, बी ऑप्शन है गुजरात और मुंबई, सी ऑप्शन है हरियाणा और पंजाब, या डी ऑप्शन है नन ऑफ these. इनमें से कोई भी नहीं। तो गाइस, आप भी हमें कमेंट करके बताते रहिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जी हाँ गाइस, इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, तमिलनाडु और पांडुचेरी। तो आइए इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें जानते हैं। भारत में तमिलनाडु और पांडुचेरी के दो नए समुद्र तटों को ब्लू टैग, ब्लू फ्लैग प्रमाणन दिया गया, जो कि एक अंतर्राष्ट्रीय को इको स्तरीय टैग है। यह इस सा, इस साल यह प्रमाणन पत्र तमिलनाडु के कोवलम और पांडुचेरी में ईडन समुद्र तट को दिया गया, जिसके बाद अब देश में कुल ब्लू फ्लैग प्रमाणन समुद्र तटों की संख्या 10 हो गई है। तमिलनाडु के वर्तमान गवर्नर कौन हैं? तो तमिलनाडु के वर्तमान गवर्नर आर एन रवि जी हैं। तमिलनाडु की राजधानी का क्या नाम है? तो तमिलनाडु की राजधानी का नाम चेन्नई है। तमिलनाडु के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन हैं? तो यहाँ के वर्तमान मुख्यमंत्री एम के स्टालिन जी हैं। तो गाइस, अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। तो चलिए गाइस, अब हम अपनी सीरीज़ का एक स्पेशल क्वेश्चन देखेंगे जिसका आंसर आपको हमें कमेंट करके बताना है। किस राज्य में हिमालयन फिल्म फेस्टिवल 2021 का पहला संस्करण शुरू हुआ? In which state the first edition of Himalayan film festival 2021 started? A option है हिमाचल प्रदेश, बी ऑप्शन है गुजरात, सी ऑप्शन है लद्दाख या डी ऑप्शन है नन ऑफ these. इनमें से कोई भी नहीं। तो गाइस, आपको इसका आंसर हमें कमेंट करके बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। और अगर आपको वीडियो में कहीं भी थोड़ी सी भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं।
तो चलिए गाइस, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारे सोशल मीडिया हैंडल से नहीं जुड़े हैं तो आप हमें फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। और अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जल्दी से जुड़ जाइए। तो thank you so much everyone, have a good day, take care, bye bye, thank you.